हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे IBPS PO प्री के कुछ रियल क्वेश्चंस, और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। ये पेपर हुआ था 21 अक्टूबर 2018 को। तो इन रियल क्वेश्चंस की मदद से आपको सभी बैंकिंग एग्जाम्स के प्री और मेंस के जो क्वेश्चंस होते हैं उनको सॉल्व करने में काफ़ी मदद मिलेगी, और किस तरीके से क्वेश्चंस को अप्रोच करना है, क्या आपकी मेथोडोलॉजी होनी चाहिए, ये हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो क्लास में। आगे बढ़ने से पहले यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप मेरे फ्री ब्लॉग्स जरूर पढ़ें examinee dot in website पर। इसके लिए आपको लॉगिन या साइनअप करने की ज़रूरत नहीं है, आपको केवल ब्लॉग सेक्शन में जाना है और वहाँ पर सारे टॉपिक्स रहते हैं, तो इनके थ्रू भी आप काफ़ी अच्छी इंग्लिश प्रिपरेशन आप अपनी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये हैं क्वेश्चंस जो कि पूछे गए थे 21 अक्टूबर 2018 को IBPS PO pre exam में, और इस तरह के क्वेश्चंस भी काफ़ी रहते हैं। 70 टू 80% क्वेश्चंस बैंकिंग एग्जाम में इसी तरीके के रहते हैं, और इस तरह के क्वेश्चंस को आप करते हैं यदि अच्छे तरीके से तो 30 में से 20 नंबर, 18 से 20 नंबर आप आसानी से आप स्कोर कर सकते हैं। यदि आप आरसी को हटा भी देते हैं और यदि कभी क्लोज टेस्ट कठिन आ जाता है तो उसके बावजूद भी आप 30 में से 18 नंबर, 18 मार्क्स आप आसानी से अचीव कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको डिस्करेज नहीं कर रहा हूँ कि आपको आरसी नहीं करना है या क्लोज टेस्ट नहीं करना है, उसको भी आपको करना है, लेकिन उन क्वेश्चंस के अलावा भी यदि आप उनको छोड़ भी देते हैं और इन क्वेश्चंस को करते हैं, नॉन आरसी और नॉन क्लोज टेस्ट जो क्वेश्चंस हैं, तो भी आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अब यहाँ से पढ़ते हैं economist Dina Khatkhate who will pass away at the age of 92 on September 15 in Maryland in the US was an unusual man. तो क्वेश्चन को जब आप देखेंगे तो निश्चित रूप से यहां पर पास्ट टेंस की बात हो रही है, क्योंकि यहां पर लिखा है US was an unusual man. एक, एक व्यक्ति की बात हो रही है जिसकी डेथ हो चुकी है। पास अवे का मतलब होता है कि उसकी डेथ हो चुकी है, तो इस पर्टिकुलर व्यक्ति की यहां पर बात हो रही है। और पास अवे जो एक फ्रेजल वर्ब है ये नॉर्मली हम पास्ट टेंस में यूज करते हैं। तो एक तो आपको यहां पर ये लॉजिक लगाना है, और एक यहां पर दिया है पास्ट का वर्ड, आप यहां पर देख सकते हैं एक पास्ट का वर्ड दिया हुआ है वॉज। तो इसका मतलब ये है कि सेंटेंस को आप केवल और केवल पास्ट टेंस में ही यूज कर, कर सकते हैं। तो यहां पर आप बोलेंगे कि economist Dina Khatkhate who passed away at the age of 92, ठीक है, दीना खटखटे जिनकी एज, जिनकी एज 92 थी और जो जिनकी डेथ हो गई, जो, जो पास्ट टाइम में मतलब जिनकी डेथ हो गई, वो एक अच्छे पर्सन थे, अनयूजुअल मैन थे वो। तो यहां पर केवल यही ऑप्शन इसमें सूटेबल है। अब यहां पर आप देखिए हु शैल पास्ड अवे, तो ये तो ग्रामेटिकली भी गलत है।
अब देखिए यहाँ पर आप इंप्रूवमेंट क्यों देख रहे हैं? यहाँ पर आप इंप्रूवमेंट इसलिए देख रहे हैं क्योंकि ये जो फ्रेज है हु विल पास अवे, ये गलत है, क्योंकि पास अवे को हम नॉर्मली फ्यूचर टेंस में यूज नहीं करते। हम नॉर्मली बोलते हैं who passed away. Passed away को हम हमेशा पास्ट टेंस में ही यूज करते हैं। अब देखिए इसको देखिए, शेल के साथ यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, अ, यूज होगी, तो यहाँ पर तो ये ग्रामेटिकली भी गलत है। यहाँ पर देखिए who has passed away, who has आप तब लगा सकते थे जब, जब यहाँ पर रिसेंटली, अ, एक वर्ड आता है, recently, who has recently passed away, तो रिसेंटली वर्ड है नहीं यहाँ पर, तो इसका मतलब इसमें केवल पास्ट टेंस की बात हो रही है। तो who has recently passed away ये भी आपका गलत हो गया। तो केवल और केवल फर्स्ट ऑप्शन ही इसमें सही है और आपका आंसर होगा इसमें फर्स्ट, ओनली फर्स्ट। ठीक है, तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है। अब देख सकते हैं आप इस क्वेश्चन में कि एग्जामिनर किस तरीके से आपके कॉन्सेप्ट चेक कर रहा है। तो प्री में काफी सारे टीचर्स बोलते हैं कि प्री में आपकी स्पीड चाहिए और मेंस में आपको एक्यूरेसी चाहिए, लेकिन स्पीड और एक्यूरेसी दोनों ही एग्जाम्स में आपको चाहिए, प्री में भी और मेंस में भी। लेकिन आप ऐसा कह सकते हैं कि प्री में speed is more important than the accuracy और मेंस एग्जाम में accuracy and concepts are the more important than the speed, ऐसा आप बोल सकते हैं। लेकिन दोनों ही चीजें इक्वली इंपॉर्टेंट हैं और आप देख सकते हैं कि यदि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो आप इन क्वेश्चंस को आसानी से कर सकते हैं पूरी एक्यूरेसी के साथ। अब हम देखते हैं second question, a misogynist is a person who is hating women. क्या बोल रहे हैं सेंटेंस में? मिसोगाइनिस्ट को हम यहां पर डिफाइन कर रहे हैं कि मिसोगाइनिस्ट एक ऐसा व्यक्ति होता है, मिसोगाइनिस्ट इज ए पर्सन, एक ऐसा व्यक्ति होता है हु हेट्स विमेन, जो औरतों से नफरत करता है। तो यहां पर हम एक फैक्ट की बात कर रहे हैं। एक फैक्ट एक तरीके से एक यूनिवर्सल ट्रुथ ही होता है और फैक्ट या यूनिवर्सल ट्रुथ को हम केवल और केवल प्रेजेंट सिंपल टेंस में ही लिख सकते हैं। हु इज हेटिंग का मतलब हो जाएगा कि वो एक पर्टिकुलर टाइम पर औरतों से नफरत कर रहा है, मतलब नफरत करने का काम चल रहा है, जो कि लॉजिकली गलत होगा। तो a misogynist is a person who hates women, ऐसे आप बोल सकते हैं। तो हु आर हेटिंग ये गलत है, हु हैव, हु हैव ये ग्रामेटिकली गलत है क्योंकि यहां पर हैव के साथ इसमें हेटेड होना चाहिए, हु हैव हेटेड, तो ये ग्रामेटिकली गलत है और ये ग्रामेटिकली और कॉन्टेक्स्ट दोनों के हिसाब से ही गलत है, हु आर हेटिंग। तो यहां पर आपका आंसर होगा थर्ड। तो इसमें आपका सही आंसर होगा ओनली थर्ड, और ओनली थर्ड का जो ऑप्शन है वो है फोर्थ में, तो फोर्थ आपका यहां पर इसका सही आंसर होगा। आई होप यू अंडरस्टैंड। और इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। बहुत ही सिंपल ये क्वेश्चंस रहते हैं, केवल कॉन्सेप्ट्स आपके यहां पर चेक हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं, Samira is the better of the two girls when it comes to solving hard mathematics problem.
दो लड़कियों के ग्रुप की इसमें बात हो रही है और इसमें बोला जा रहा है कि दो लड़कियों का जो ग्रुप है उसमें समीरा जो है वो बेटर है। तो दो लड़कियों का जो ग्रुप है एक पर्टिकुलर ग्रुप की बात हो रही है, क्योंकि कोई भी ग्रुप नहीं हो सकता ये। We are not talking about any group, ये यहाँ पर एक स्पेसिफिक ग्रुप है, तभी तो उसमें से हम समीरा को अलग कर रहे हैं। तो इसलिए टू गर्ल्स का जो ग्रुप है वो स्पेसिफिक है और समीरा भी स्पेसिफिक है, क्योंकि, क्योंकि वो बेटर है, एक वर्स है एक बेटर है, ठीक है। तो ये बेटर वाला जो वर्ड है इसके, इसको भी आपको स्पेसिफिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो Samira is the better of the two girl, ये जो फ्रेज है, ये जो सेंटेंस कंस्ट्रक्शन है यहां पर, ये सही है। Samira is the better of the two girl, यहां पर भी आपको द लगाना होगा क्योंकि इसको आप स्पेसिफाई कर रहे हैं और टू गर्ल्स का एक पर्टिकुलर ग्रुप है तो इसको भी आप स्पेसिफाई कर रहे हैं, तो इसलिए भी आपको यहां पर भी द लगाना पड़ेगा। और चूंकि सेंटेंस पूरी तरीके से पहले से ही सही है इसलिए आपका आंसर होगा इसमें नो करेक्शन रिक्वायर्ड, ठीक है। तो सारा ग्रामर है और ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स को आपको अपना साउंड करना है और यदि ये क्लियर है तो आप इन क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से कर सकते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन देखते हैं, इसमें भी अगेन आपका कॉन्सेप्ट ही चेक हो रहा है। There are two novels which need to be read before the exams but neither one are interesting. क्या मतलब है इसका? मतलब यह है कि दो नॉवेल्स हैं, दो उपन्यास, उपन्यास हैं और इन दोनों को ही एग्जाम से पहले पढ़ा जाना है। इन दोनों ही उपन्यास, उपन्यास को एग्जाम से पहले पढ़ने की जरूरत है। Which need to be read मतलब इनको पढ़ा जाना है। Which need to be read, यहां पर पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है ये, इसलिए मैं इसको पढ़ रहा हूं which need to be read, read नहीं बोल रहा मैं क्योंकि ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है, ठीक है। तो यहां पर देखिए नीदर और ईदर का प्रयोग हम दो व्यक्ति या दो वस्तुओं के लिए करते हैं। तो नीदर का मतलब होता है ना, यदि दो, दो व्यक्ति या वस्तु हैं जिनके नाम है ए और बी, तो नीदर का मतलब होगा ना तो ए और ना ही बी। ईदर का मतलब होगा या तो ए या फिर बी। यानी नीदर और नॉर को हम केवल दो के लिए ही यूज करते हैं। और दो में से जैसे यदि मैं बोलूं कि ना तो ए ना ही बी, इसका मतलब एक बार में मैं एक ही ऑब्जेक्ट को ले रहा हूं, एक बार में एक ही ऑब्जेक्ट को ले रहा हूं, इसका मतलब यहां पर आपकी जो वर्ब आनी चाहिए ये सिंगुलर आनी चाहिए, प्लूरल नहीं आती इसमें, ठीक है। इसका नीदर को हम दो के लिए, ईदर को हम दो के लिए यूज करते हैं, और दो से ज्यादा के लिए यदि आपको यूज करना है किसी वर्ड को तो नीदर का जो इक्विवेलेंट होगा वो होगा नन, और ईदर का जो इक्विवेलेंट होगा वो होगा एनी, ठीक है। तो यहां पर एक्चुअली सेंटेंस में क्या लिखा है, there are two novels which need to be read, मतलब यहां पर दो उपन्यास है जिनको पढ़ा जाना है एग्जाम से पहले, लेकिन दोनों में से एक भी इंटरेस्टिंग नहीं है, but neither one is interesting. तो यहां पर आप बोलेंगे नीदर वन इज इंटरेस्टिंग। देखिए अब ये वाला ऑप्शन देखिए, neither one has interested, neither one has interested मतलब किसी ने भी मुझे इंटरेस्ट नहीं किया है, नीदर वन हैज इंटरेस्टेड। यदि यहां पर ऑब्जेक्ट होता, यहां पर मी होता, यू होता, तो फिर ये पार्ट सही हो सकता था, neither one has interested me. लेकिन यहाँ पर चूँकि आपको यहाँ पर आपको इज एम आर के बाद बोलना है actually, neither one is interesting, दोनों में से एक भी इंटरेस्टिंग नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इसलिए सही आंसर होगा ये वाला, नीदर वन इज इंटरेस्टिंग, ये इसका सही आंसर आपका होगा। नीदर वन इज इंटरेस्टेड तब सही होता जब उसके बाद कोई ऑब्जेक्ट होता। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इंग्लिश लैंग्वेज की बेसिक अंडरस्टैंडिंग को यहाँ पर चेक किया जा रहा है, किस तरीके से आपके ग्रामर के जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनको आपको चेक किया जा रहा है। तो बस यही चीज़ें हैं, इनको यदि आप अच्छे तरीके से करते हैं तो आप इंग्लिश सेक्शन में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अब देखिए ये फ्लर के क्वेश्चन है और ये भी रियल क्वेश्चन है। Home made gifts can be completely to what the recipient likes. अब देखिए इन वर्ड्स को चुनने से पहले सबसे पहले सेंटेंस का मीनिंग आपको समझना होगा। होम मेड गिफ्ट्स, गिफ्ट मतलब जैसे हम किसी को बर्थडे पर देते हैं, एनिवर्सरी पर देते हैं, तो गिफ्ट जो है वो रेडीमेड हो सकती है या होममेड हो सकती है। यहां पर होममेड गिफ्ट की बात हो रही है, तो homemade gift can be completely, can be, can be के बाद यहां पर आपको क्या लगाना है, यहां पर आपको लगाना है वर्ब की थर्ड फॉर्म। कैन बी के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आ सकती है क्योंकि ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है। तो पैसिव वॉइस का काफी काफी क्वेश्चंस आते हैं पैसिव वॉइस के बैंकिंग एग्जाम में, एक्टिव पैसिव वॉइस के। तो यहां पर आपको एक तो थर्ड फॉर्म चाहिए ग्रामर के हिसाब से और एक ऐसा वर्ड चाहिए जो कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से सही हो। तो home made gift can be completely change to what the recipient like, मतलब होम मेड गिफ्ट को हम चेंज कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं जो रिसिपिएंट है जिसको ये गिफ्ट मिलेगी उसके टेस्ट के अकॉर्डिंग, उसके लाइकिंग के अकॉर्डिंग हम उसको चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से जब किसी चीज को कस्टमाइज किया जाता है तो उसके लिए जो वर्ब आती है वो होती है टेलर। और यहां पर चूँकि आपको थर्ड फॉर्म चाहिए तो इसलिए इसको हम बोलेंगे tailored. Home made gifts can be completely tailored to what the recipient likes. ठीक है, होममेड गिफ्ट्स को टेलर किया जा सकता है, कस्टमाइज किया जा सकता है रिसिपिएंट की नीड और टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहां पर सही वर्ड होगा आपका टेलर्ड। ठीक है, अब बाकी के देखिए, बाकी के इसमें पोलाइट तो बिल्कुल नहीं आएगा क्योंकि पोलाइट तो एक एडजेक्टिव है, अल्टर जो है ये थर्ड फॉर्म में नहीं है। तो इस तरीके से भी कई सारे पैरामीटर्स आप अप्लाई करके काफी सारे वर्ड्स को पाँच में से तीन या दो वर्ड्स को आप एलिमिनेट कर सकते हैं। फर्म का, फर्म में थर्ड फॉर्म लगी है लेकिन इसका कोई सेंस नहीं है। कैन बी कंप्लीटली फर्म का क्या मतलब होगा, कोई मतलब नहीं होगा। और लाइबिलिटी अपने आप में एक नाउन है, यहां पर एक नाउन दे दी है, एक एडजेक्टिव दे दिया है, पोलाइट एडजेक्टिव है, लाइबिलिटी नाउन है। ठीक है, केवल इसमें टेलर्ड है जिसमें ईडी लगा है जो थर्ड फॉर्म है और कॉन्टेक्स्ट के भी अकॉर्डिंग है।
तो यहाँ पर आपका आंसर होगा टेलर। तो इस तरह का कॉन्फिडेंस आपको डेवलप करना होगा बैंकिंग एग्जाम में यदि आप निकलना चाहते हैं तो आपको आपके आंसर्स के ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस होना चाहिए और आप you should be able to bet on those answers. आप, आपके जो आंसर्स हैं उन पर आप शर्त लगा सकें कि मैं शर्त लगा सकता हूं कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर यही होगा, तब आप बैंकिंग एग्जाम में निकलने की आप सोच सकते हैं। इस लेवल का आपका कॉन्फिडेंस होना चाहिए सारे सब्जेक्ट्स में, ठीक है। तो यहां पर देखिए मैं आपको जस्टिफाई करके बता रहा हूं, कई सारे पैरामीटर्स पे इस वर्ड को मैं मेजर कर रहा हूं कि टेलर्ड ही यहां पर सही होगा, बाकी सारे गलत क्यों होंगे और सही क्यों नहीं होंगे। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को करना है, ठीक है। अब देखिए, after much thought Ted not to travel abroad this summer. अब देखिए इस सेंटेंस को पढ़ के ये लग रहा है कि ये सेंटेंस पास्ट टेंस में लिखा गया है, ये सेंटेंस प्रेजेंट टेंस में नहीं हो सकता। ये, ये चीज जो आती है ये आती है आपको रीडिंग से, कि आप सेंटेंस को देख के ही समझ जाते हैं कि सेंटेंस में किस वर्ड की जरूरत है और किस, किस फॉर्म में सेंटेंस को लिखा गया है। After much thought Ted not to travel abroad this summer, मतलब काफी सोच विचार के बाद। तो यहां पर हम क्या बोल रहे हैं कि काफी सोच विचार के बाद टेड ने कुछ किया, टेड ने कुछ करने का डिसाइड किया। तो कुछ करने का जब हम डिसाइड करते हैं तो उसको हम, जैसे आपने सुना होगा कि, अ, जो जब नया साल आता है, न्यू ईयर आता है, तो हम रिजोल्यूशन लेते हैं। और रिजोल्यूशन क्या है? रिजोल्यूशन, अ, हम अपने आप से प्रॉमिस करते हैं कि हम इस काम को करेंगे या इस काम को नहीं करेंगे। तो रिजोल्यूशन एक नाउन फॉर्म है जिसका वर्ब फॉर्म होगा रिजॉल्व। तो चूंकि ये पास्ट टेंस है तो इसलिए यहां पर हम लिखेंगे रिजॉल्व्ड, ठीक है। आफ्टर मच थॉट, काफी सोच विचार के बाद, after much thought Ted resolved, Ted resolve not to travel abroad this summer, मतलब इस गर्मियों में वो बाहर घूमने नहीं जाएगा। After much thought Ted resolve not to travel abroad this summer. अब देखिए यहां पर पास्ट टेंस की आपको वर्ब चाहिए और पास्ट टेंस की वर्ब केवल इसमें, आ, दो हैं, रिजॉल्व और पास्ट। तो पास्ट का तो कोई सेंस नहीं बनेगा, टेड पास्ट क्या मतलब हुआ, कोई सेंस नहीं है। तो इस तरीके से यदि इन दोनों वर्ब्स को आप कंपेयर करें, इन दोनों को, तो केवल रिजॉल्व ही इसमें सही है। और ये तो प्रेजेंट टेंस में है, ये प्रेजेंट टेंस में है और इसमें एस नहीं लगा हुआ है, तो ये तो ग्रामेटिकली गलत है। तो इस तरीके से आप एलिमिनेट करना सीखिए ऑप्शंस को कि ये ऑप्शन किसी भी कीमत पर सही नहीं हो सकते, ये पूरी तरीके से लॉजिकली और ग्रामेटिकली गलत है, ठीक है। तो एलिमिनेट करने का जो मेथोडोलॉजी होती है वो काफी अच्छी मेथोडोलॉजी होती है और उसको आप ना केवल इंग्लिश में बल्कि करंट अफेयर्स में भी ये काफी यूजफुल होती है, एलिमिनेशन की जो मेथोडोलॉजी रहती है, ठीक है। तो रिजॉल्व यहां पर निकल के आया। अब रिजॉल्व मैंने कैसे निकाला, एक तो पास्ट टेंस का वर्ड चाहिए, इस तरह से निकाला, ये ग्रामर के हिसाब से सही हो गया, और एक कॉन्टेक्चुअली ये सही है यहां पर, क्योंकि कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग रिजॉल्व वर्ड यहां पर सही है। हालांकि इसमें रिजॉल्व भी दिया है, प्रेजेंट टेंस का एक वर्ड दिया है रिजॉल्व, लेकिन ये प्रेजेंट टेंस, अ, में इसमें नहीं आएगा क्योंकि ये पास्ट टेंस का, अ, पास्ट टेंस का सेंटेंस है।
तो रिजॉल्व भी इसमें सही हो सकता है, लेकिन एक होता है, एक होता है, अ, मोस्ट करेक्ट। तो मोस्ट करेक्ट यदि आपको देखा जाए तो रिजॉल्व इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। Brian is in his belief that earth is flat. क्या मतलब है इसका? ब्रायन को यह विश्वास है कि अर्थ फ्लैट है। अब हम इन वर्ड्स को देखते हैं। टेंटेटिव का क्या मतलब है? टेंटेटिव का मतलब है provisional. Something that is not final is provisional. मतलब tentative is the opposite of final. ठीक है, टेंटेटिव का सिनोनिम होगा प्रोविजनल। हैसन का क्या मतलब है? हैसन का मतलब होता है जल्दबाजी करना। हैसन का मतलब है जल्दबाजी करना। अनलाइकली मतलब जिसकी संभावना नहीं है, प्रोवाइडेड शर्त के लिए आता है। तो यहां पर हम केवल और केवल कॉन्फिडेंट ही बोल सकते हैं। Brian is confident in his belief. ठीक है, अपने बिलीफ में वो पूरा ये मानने में वो पूरा पूरा कॉन्फिडेंट है कि अर्थ फ्लैट है। उसका ये विचार जो है ये पूरी तरीके से उसमें वो कॉन्फिडेंट है। तो Brian is confident in his belief that the earth is flat. तो यहां पर आपका सही आंसर होगा कॉन्फिडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। देखिए आपको तीन चीजें आपको अप्लाई करनी है। एक तो आपको ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है, एक आपको कॉन्सेप्ट, सॉरी कॉन्टेक्स्ट देखना है, एक आपको ग्रामर देखना है, एक आपको कॉन्टेक्स्ट देखना है कि कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से ये वर्ड सही है या नहीं, और एक आपको उसकी फॉर्म देखनी है, वर्ड की फॉर्म। अब देखिए, the noodle maker was, the noodle maker was in making his noodles and would never let any any another person take over the task. यदि आप रीडिंग करते हैं और रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन के साथ रेगुलर बेसिस पर करते हैं तो विद इन सेकेंड्स आप इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन को आप पता लगा लोगे कि इस क्वेश्चन में क्या आएगा। The noodle maker was in making his noodles and would never let another person take over his task. मतलब नूडल जो मेकर था वो कभी भी नहीं चाहता था कि दूसरा व्यक्ति इस टास्क को, इस काम को टेक ओवर करे और इस काम पर अपना कब्जा जमा ले। वो इस काम को और किसी को नहीं देना चाहता था। तो जब अपने काम को आप और किसी को नहीं देना चाहेंगे तो आप उस काम को कैसे करेंगे? केयरफुली करेंगे या केयरलेसली करेंगे? ऑब्वियसली केयरफुली करेंगे उसको, ठीक है। तो यहां पर केयरफुली का एक इक्विवेलेंट वर्ड आपको चाहिए और केयरफुली का इक्विवेलेंट वर्ड है कॉशस। कॉशस मतलब जो कॉशन को लेता है, जो कॉशन को अप्लाई करता है। कॉशन का मतलब होता है सावधानी, जो सावधानी पूर्वक किसी काम को करता है, दैट इज कॉल्ड कॉशस, ठीक है। तो कॉशस यहां पर इसका सही आंसर होगा। केयरलेस तो निगेटिव है, नेग्लिजेंट निगेटिव है, एक्साइटिंग नहीं हो सकता। The noodle maker was exciting, excited अगर होता तो ये सही हो भी सकता था, एक्साइटेड, ही वॉज एक्साइटेड।
तो एक्साइटिंग इसलिए नहीं होगा क्योंकि एक्साइटिंग के बाद आपको एक नाउन चाहिएगी, जैसे एक्साइटिंग एक्सपीरियंस, एक्साइटिंग जर्नी, तो यहाँ पर आपको एक नाउन चाहिए। एक्साइटिंग इसलिए इसमें गलत हो जाएगा। इनअटेंटिव जो है ये केयरलेस का इक्विवेलेंट है। इनअटेंटिव का मतलब होता है ध्यान नहीं देने वाला, तो इसलिए यहाँ पर आपका कॉसस वर्ड ही यहाँ पर आपका सही हो सकता है। तो आपको ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना है, कॉन्टेक्स्ट देखना है, वर्ड की फॉर्म देखनी है और कॉमन सेंस अप्रोच आपको अप्लाई करना है। ये तीन चार चीजें आप अप्लाई करते हैं सभी सेक्शंस में तो banking exam is not a big deal. आप किसी भी बैंकिंग एग्जाम को आप निकाल सकते हैं। अब देखिए नाइन्थ क्वेश्चन को हम करते हैं, if it were not for the circumstances he would have certainly lost his job. Simple common sense आपको अप्रोच, आपको अप्लाई करना है। He would have certainly lost his job, उसने अपना जॉब छोड़ दिया होता। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर एक व्यक्ति की बात हो रही है और यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि उसने अपना जॉब छोड़ दिया होता, यानी वो अपने जॉब को लाइक नहीं कर रहा है, लेकिन कुछ कंडीशंस हैं, कुछ सर्कमस्टेंसेस हैं जिनकी वजह से उसको उस, उस जॉब को कंटिन्यू करना पड़ रहा है। यहाँ पर आप एक कीवर्ड देख सकते हैं, सर्कमस्टेंसेस। सर्कमस्टेंसेस का मतलब होता है परिस्थितियाँ। तो कैसी परिस्थितियाँ होंगी जब आप जॉब चाहते हुए भी नहीं छोड़ पाएँगे, जब आपकी कंडीशन अच्छी होगी या जब आपकी कंडीशन बेकार होगी। यदि इकोनॉमिक कंडीशन आपकी, सपोज आपका जॉब बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी सैलरी उसमें आपको मिलती है, तो क्या आप उस जॉब को छोड़ना चाहेंगे? और यदि, यदि आपकी सैलरी बहुत कम है, आपकी इकोनॉमिक हालत बहुत खराब है, सर्कमस्टेंसेस की वजह से आप जॉब नहीं छोड़ सकते हैं, मतलब आपको पैसा चाहिए ही चाहिए, तो ऐसी सर्कमस्टेंसेस में क्या आप जॉब छोड़ सकते हैं? चाहते हुए भी नहीं छोड़ पाएँगे। तो इस तरह की सर्कमस्टेंसेस को हम क्या बोल सकते हैं? इस, इस तरह की सर्कमस्टेंसेस को हम पुअर सर्कमस्टेंसेस या मिटिगेटिंग सर्कमस्टेंसेस बोल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ग्रामर के हिसाब से यहाँ पर सर्कमस्टेंसेस एक नाउन है और मिटिगेटिंग एक एडजेक्टिव है, और नाउन को क्वालिफाई करता है एडजेक्टिव, इसलिए मिटिगेटिंग यहाँ पर आपका सही इसमें आंसर होगा। तो ग्रामर के हिसाब से ये आईएनजी फॉर्म वाला वर्ड है तो इसलिए भी ये सही है, कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी ये वर्ड सही है, मीनिंग के हिसाब से भी ये वर्ड सही है और कॉमन सेंस के हिसाब से भी ये वर्ड सही है। बाकी सारे वर्ड देखिए, अग्रावेट, एग्रावेट सर्कमस्टेंसेस आप नहीं बोल सकते, क्योंकि एग्रावेट, एग्रावेटिंग सर्कमस्टेंसेस आप बोल सकते हैं, एग्रावेट नहीं बोल सकते क्योंकि ये एग्रावेट वर्ब है, वर्ब के साथ आप यहाँ पर सर्कमस्टेंसेस नहीं लगा सकते ना, जो कि नाउन है। शार्प इंक्रीज ये टोटली आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, तो मिटिगेटिंग यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं, when asked about her father she lost her outward enthusiasm and became rather. इसमें एक रादर का कॉन्सेप्ट एक चेक किया जा रहा है आपका, और क्वेश्चन को किस तरीके से आप समझते हैं ये चेक किया जा रहा है यहाँ पर।
देखिए, वो यहाँ पर एक एक लड़की की बात हो रही है जो काफी इंथुजियास्टिक थी, काफी एक्साइटेड थी बात करने में और उस तरीके से। लेकिन यहाँ पर एक पर्टिकुलर मूवमेंट की बात हो रही है कि जब उससे उसके फादर के बारे में पूछा गया तो वो थोड़ी सी शाय और थोड़ी सी हेजिटेट होने लगी और कुछ बताना नहीं चाहती थी अपने फादर के बारे में वो, ठीक है। और तो उसका एक्साइटमेंट जो है, जैसे ही किसी ने उससे उसके फादर के बारे में कुछ क्वेश्चन पूछा, उसका जो एक्साइटमेंट था अचानक से कम हो गया और she became rather. यहां पर एक निगेटिव वर्ड चाहिए क्योंकि रादर के बाद हम, रादर के साथ हम निगेटिव वर्ड को यूज करते हैं। <coughs> या आप ऐसा कह सकते हैं कि निगेटिव एडजेक्टिव के साथ आप रादर को यूज करते हैं नॉर्मली, और पॉजिटिव एडजेक्टिव के साथ आप फेयरली को यूज करते हैं। जैसे यदि आपको इंटेलिजेंट बोलना है तो आप बोलेंगे फेयरली इंटेलिजेंट, वह काफी हद तक इंटेलिजेंट है, fairly intelligent, fairly beautiful, fairly smart, fairly tall. लेकिन रादर को आप बोलेंगे फेयरली डल, फेयरली स्टूपिड, इस तरह से नेगेटिव वर्ड्स के साथ आप बोलेंगे, ठीक है। रादर को हम नेगेटिव वर्ड्स के साथ यूज करते हैं, फेयरली को हम पॉजिटिव वर्ड्स के साथ यूज करते हैं। तो रिजर्व जो है एक नेगेटिव वर्ड भी है, ठीक है, कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से भी यहां पर सही है, तो रिजर्व इसमें आपका सही आंसर होगा। उससे जब उसके फादर के बारे में पूछा गया तो थोड़ी सी वो हेजिटेंट हो गई, रिजर्व हो गई, और उसका जो आउटवर्ड इंथुजियाज्म था, जो एक्साइटमेंट था, वो कम हो गया, खत्म हो गया। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। और आप मेरे फ्री ब्लॉग जरूर पढ़ें एग्जामिनी डॉट इन वेबसाइट पर जाके। इसके लिए आपको लॉगिन नहीं करना है, साइन अप नहीं करना है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट इन सारे ब्लॉग्स को पढ़ें और इनसे आप फायदा उठाएं। इसमें मैं बहुत ही अच्छा कंटेंट मैं यूज़ करता हूं, तो इससे भी आप बेनिफिट आप जरूर लें। और ये है मेरे कॉल एंड व्हाट्सएप नंबर, इनके थ्रू भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.